सभी श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय, जय महाकाल, शिवाय नमः ओम। तो आज हम आपको बताने वाले हैं सोमवार अष्टमी का सबसे विशेष उपाय। यदि आपके पास में समय नहीं है, आप कोई भी उपाय नहीं कर पा रहे हैं और आपकी और आप चाहते हैं कि आपकी मनोकामना, आपकी संतान की कामना या जो भी कामना है, जिस भी कामना से आप उपाय कर रहे हैं वो कामना पूर्ण हो जाए, मनोकामना पूर्ण हो जाए, कई वर्षों से इंतजार कर रहे हैं, तो उसके लिए आज आपको या तो तीन वृक्ष या फिर आपको आपके घर में ही शिव जी के सम्मुख में वो तीन वृक्ष कौन से हैं। सबसे पहला बेलपत्र का वृक्ष, दूसरे नंबर पर है पीपल का वृक्ष और तीसरे नंबर पर है आंवले का वृक्ष। ये तीन वृक्ष आपके आसपास में एक साथ है तो आप इन तीनों के नीचे नहीं है तो जो भी आपके घर में शिवलिंग है उस शिवलिंग के सम्मुख में ही तीन दीप प्रज्वलित करना। सबसे पहला दीप प्रज्वलित होगा बेलपत्री के नीचे, दूसरा प्रज्वलित होगा पीपल के नीचे, तीसरा होगा आंवले के नीचे। और आपको ये दीप प्रज्वलित करते हुए नाम लेना है, कौन सा नाम लेना है और दीप कौन सा प्रज्वलित करना है वो पूरी जानकारी आपको देंगे। पर उसके लिए आपको वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करना होगा, वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के पास में शेयर भी करना होगा। तो चलिए आपको बताते हैं अब आपको क्या करना है। या तो दीप आप आटे का ले लीजिए या फिर मिट्टी का ले लीजिए, जो भी दीपक है आपके पास आप ले लीजिए और उस दीपक में आपको डालनी है गाय का घी। गाय का घी आपको उस दीपक के अंदर डालना है और दीपक के अंदर गाय का घी डालकर उसमें गोल बात लगानी है। कौन सी बात लगानी है आपको? गोल। तीनों दीपकों में आपको गोल बात लगानी है आपकी मनोकामना पूर्ण करने के लिए। और यदि आपकी कामना संतान की है तो उसके लिए आपको बात लगानी है लंबी। दोनों कार्य मैंने आपको बता दिए। मनोकामना पूर्ति के लिए गोल बात का इस्तेमाल करना है और संतान वंश की वृद्धि के लिए लंबी बात का इस्तेमाल करना है। धन प्राप्ति चाहते हो तो भी आपको लंबी बात का इस्तेमाल करना होगा। जब आप बेलपत्री के वृक्ष के नीचे दीप प्रज्वलित करें तो आपको बेलकेश्वर महादेव, कौन से महादेव? बेलकेश्वर महादेव का नाम लेना है। बेलकेश्वर महादेव के नाम से पहला दीपक बेलपत्री के वृक्ष के नीचे, दूसरा दीपक पिपलेश्वर महादेव के नाम से पीपल के वृक्ष के नीचे और तीसरा दीप आपको प्रज्वलित करना है आंवले के वृक्ष के नीचे हरि हर महादेव, हरि हर महादेव के नाम से आपकी कामना करते हुए तीन दीपक यदि आपने प्रदोष काल में, आज प्रदोष काल में आपने जब सूर्य अस्त हो उसी समय पे प्रज्वलित कर दिए तो जो भी आपकी कामना है वह अवश्य ही पूर्ण होगी। ये बाबा पर विश्वास रख के उपाय ज़रूर करना। यदि ये तीन वृक्ष आपको नहीं मिल रहे तो आपका जो घर है उस घर में जो शिवलिंग है, जो शिव जी विराजमान हैं, जिनकी आप पूजा करते हो, उनके सम्मुख में ही आपको तीन दीप प्रज्वलित करने एक साथ। और वो तीनों दीप प्रज्वलित करते समय आपको यही बेलकेश्वर महादेव, कौन से महादेव? बेलकेश्वर पिपलेश्वर और हरि हर महादेव, तीनों महादेव के नाम से दीप प्रज्वलित कर देना है। आपकी कामना करते हुए आपकी समस्त मनोकामनाएं हो जाएंगी पूर्ण। तो अब चलते हैं हमारे दूसरे उपाय की तरफ। यदि आपको रजस्वला धर्म से संबंधित कोई भी समस्या है या शरीर में रजस्वला धर्म से संबंधित, पीरियड से संबंधित कोई भी रोग है, उस रोग को समाप्त करने के लिए सात दुर्वा, कितनी दुर्वा? सात, जिसको दूबा या घास भी कहते हैं, वो सात दुर्वा आपको माता अशोक सुंदरी के स्थान पर समर्पित करनी है। और जब समर्पित करोगे तो माता पीवरी का नाम आपको लेना है। किसका लेना है? माता पीवरी का नाम लेना है। माता पीवरी के नाम से सात दुर्वा आपको यहाँ समर्पित कर देनी है। माता अशोक सुंदरी के स्थान पर सातों दुर्वा को उठाकर लेकर आए और एक एक दुर्वा मंगलवार से सुबह सुबह बिना कुछ खाए, बिना पानी पिए खाना शुरू करें। सात दिन लगातार सात दुर्वा खाएं, आपकी रजस्वला धर्म से संबंधित सभी समस्याएं हो जाएंगी समाप्त। अब अंतिम उपाय, यदि आपको माइग्रेन की समस्या है, माइग्रेन का रोग है, आपने दवाइयाँ ले ली फिर भी वह ठीक नहीं हो रहा, तो सात लौंग, कितनी लौंग? सात लौंग सोमवार अष्टमी यानी आज ही के दिन प्रदोष काल में माता अशोक सुंदरी के स्थान पर समर्पित करना। सात लौंग आपको यहाँ समर्पित करनी है। इन सातों लौंग को उठाकर आपको ले आना है अपने घर पर। मंगलवार की सुबह उठकर यानी कल उठकर या तो आपके घर की चौखट पर, जिस कमरे में आप सोते हो उस कमरे की चौखट पर खड़े होना, या फिर आप आपके आसपास में शिव मंदिर हो तो शिव मंदिर में चले जाना। शिव मंदिर की चौखट पर बैठकर आपको वो एक लौंग खानी है, या आपके घर की चौखट पर खड़े होकर, या तो शिव मंदिर की चौखट पर बैठकर या आपके घर की चौखट पर खड़े होकर उठते ही किसी से बात मत करना, कोई शब्द मत बोलना, ना पानी पीना ना और कुछ करना, केवल वो एक लौंग उठाना और चुपचाप उसको चबा चबा कर खा लेना। सात दिन ये कार्य करना। इसके बाद आपको माइग्रेन की जो भी समस्या होगी वह कभी तकलीफ नहीं देगी, कभी दुख नहीं देगी। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर।